मसीह यस्सु के कादिर नाम में आप सबकी सलामती हो। आ, मैंने मुनासिब समझा कि मैं पिंकी फ्रांसिस और सुनीता मार्शल आ, की जो ट्रेंडिंग न्यूज़ चल रही है इस पर बात कर सकूं। आ, किसी सियाणे ने क्या खूब कहा है, पंजाबी मुहावरा है, जे अकल ना होए ते मौजां ही मौजां, अकल होए ते फिर सोचा ही सोचा। सो हम देखते हैं कि हमारी कम्युनिटी में ऐसे लोग हैं जो कि अक्ल के बगैर अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं, जिनको सिर्फ वक्ती तौर की जिस्म की ख्वाहिशात जो हैं वो इस कदर अंधा कर देती हैं कि वो खुदा के कलाम को अहमियत नहीं देते। यहाँ तक कि वो मसीही कम्युनिटी का हिस्सा होते हुए ये तो जानते हैं कि हमें इस रस्म को करने के लिए चर्च में जाना ज़रूरी है, लेकिन वो ये नहीं जानते, इस बात को समझना ही नहीं चाहते कि यह चर्च किसका है और किसके हुक्म के मुताबिक या किससे ब्लेसिंग लेने के लिए हम क्यों जा रहे हैं। अगर हम बाइबल मुकद्दस का मुतालिया करें तो दूसरा करंथियों उसके छठे बाब की चौदहवीं आयत में क्लियर लिखा है कि बेईमानों के साथ ना हमवार जुए में ना जुतो, क्योंकि रास्तबाजी और बेदीनी में क्या मेलजोल या रोशनी और तारीकी में क्या शराकत। सो यहाँ पर हम देखते हैं कि हमारी कौम की वो लड़कियां जो कि अपने आप को बड़ी नामवर समझना शुरू हो जाती हैं और वो ये जानती हैं कि हमने बड़ा नाम और बड़ा पैसा कमा लिया है, तो अब शायद हम खुदा के घर में जाकर जितना पैसा चाहें दे और अपनी मर्जी की डिमांड के साथ अपनी ख्वाहिशात को पूरा कर सकती हैं। और बेशक हमारे चर्चेज में हम देखें, हर चर्च में तो ऐसा नहीं होता, लेकिन क्योंकि एक पास्टर ने इस रस्म को बाइबल मुकद्दस के इन हवाला जात को नज़रअंदाज करते हुए इस रस्म को पूरा कर दिया, तो यहाँ पर सिर्फ मसीही कम्युनिटी की इंसल्ट नहीं हुई बल्कि खुदावंद के कलाम की बहुत इंसल्ट हुई है, क्योंकि खुदावंद का कलाम हमें दूसरा यूहन्ना उसके पहले बाब की सातवीं आयत में बताता है, क्योंकि बहुत से ऐसे गुमराह करने वाले दुनिया में निकल खड़े हुए हैं जो यीशु मसीह के मुजस्सम होकर आने का इकरार नहीं करते। गुमराह करने वाला और मुखालफे मसीह यही है। अपनी बाबत खबरदार रहो ताकि जो मेहनत हमने की है वो तुम्हारे सबब से जाया ना हो, बल्कि तुमको पूरा अजर मिले। अब मसीही कम्युनिटी का हिस्सा होते हुए एक बात तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह जो है वो जिंदा खुदा का बेटा है और वो खुद खुदा होकर इंसान का जिस्म लेकर मुजस्सम होकर इस दुनिया में आया ताकि मेरी और आपकी, हम सब की हमारे गुनाहों से अबदी खलासी करा करा सकें। और इसीलिए जब हम यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं तो खुदावंद का कलाम तो हमें रास्तबाज ठहराता है। और दुनिया के दूसरे मजाहिब की किताबों को देखें, उनके अकीदे को देखें तो कोई इंसान रास्तबाज हो ही नहीं सकता। हमेशा की जिंदगी का वादा, फिरदौस का वादा, नजात का दावा और नजात का वादा, ये मसीहत के अलावा और किसी मजहब में, किसी कौम में, किसी की मजहबी किताब में नहीं किया गया, बल्कि लोगों को दूसरी जिस्मानी ख्वाहिशात का लालच देकर कहा गया है कि जन्नत में तुम्हारे जिस्म की ये ख्वाहिश पूरी होगी या तुम्हारे जिस्म की वो ख्वाहिश पूरी होगी। सिर्फ बाइबल मुकद्दस ही इस पाकीज़गी की बात करती है कि फिरदौस में हर इंसान, जन्नत में हर इंसान जो है वो फरिश्ते की मानिंद होगा और उधर खुदा और खुदा का बेटा यीशु मसीह होगा, खुदा की हजूरी होगी और वहां पर हम फरिश्तों की तरह होकर खुदा की बंदगी करेंगे, खुदावंद के साथ वक्त गुजारेंगे। और इसीलिए खुदावंद का कलाम हमें कहता है कि ऐसे गुमराह करने वाले बथेरे दुनिया में निकल आ गए हैं, बथेरे खड़े हुए हैं जो यीशु मसीह के मुजस्सम होकर आने का इनकार करते हैं, उसका इकरार नहीं करते। और क्लियर बताया गया है कि मुखालिफ मसीह यही है। सो मेरा आज सवाल इस बात से है कि पिंकी फ्रांसिस ने जब खुदा के घर में जाकर निकाह की रस्म को करना चाहा तो क्या उसको पादरी साहब ने ये बताना जरूरी नहीं समझा कि वो जिसके साथ अपना निकाह करने जा रही है वो मुखालिफ मसीह है, और किसी मुखालिफ मसीह के साथ निकाह के बंधन में बंधने के लिए उसको मसीह की हजूरी में आने का क्या फायदा या क्या जरूरत है? बाइबल मुकद्दस बताती है कि वो एक तन होंगे। सो अगर पिंकी फ्रांसिस एक गैर मसीही के साथ, वो शख्स जो यीशु मसीह को खुदा का बेटा मानने से इनकार करता है, उसके साथ एक तन होने को जा रही है, यानी कि उसके साथ मसीह की मुखालिफ होने के लिए जा रही है, क्योंकि उसने ये भी लिख कर दिया है कि मेरे पेट से जो औलाद पैदा होगी वो भी मसीह को नहीं मानेगी, वो भी मुखालिफ मसीह होगी। तो फिर उसको मसीह के घर जाकर मसीह के घर की और मसीह के कलाम की इंसल्ट करने की क्या जरूरत? आज हमारी कम्युनिटी में एक एक घर में अपने बच्चों को खुदा के कलाम की इस आयत को पढ़कर सुनाने और रटा देने की ज़रूरत है, जहन नशीन करा देने की ज़रूरत है कि वो लोग जो यीशु मसीह के मुजस्सम होने का इनकार करते हैं, जो बात, जो इस बात को नहीं मानते कि यीशु मसीह खुदा का बेटा है, बाइबल मुकद्दस बताती है कि वो मुखालिफ मसीह हैं। और बाइबल मुकद्दस हमें आगाह करती है कि खबरदार रहो ताकि वो मेहनत जो तुम पर की गई है खुदा के कलाम के वसीला से, खुदा के खादमों के वसीला से और खुदावंद यीशु मसीह के कफारे और होली स्पिरिट के वसीला से वो खिदमत ज़ाया ना हो जाए, बल्कि तुमको पूरा अजर मिले। आज pinky francis और उसके साथ जितने लोग इस निकाह में मुलव्वस थे वो सारे अपने उस अजर को खो चुके हैं। लेकिन हमारी कम्युनिटी को अब गौर व फिक्र करने की ज़रूरत है कि कोई और घराना इस तरह से अपने अजर को ना खोए, क्योंकि खुदावंद का कलाम बताता है pinky francis के जैसे लोगों की तरह जो कोई आगे बढ़ जाता है और मसीह की तालीम पर कायम नहीं रहता उसके पास खुदा नहीं। जो इस तालीम पर कायम रहता है उसके पास बाप भी है और बेटा भी। सो pinky francis आज अगर अपनी जिंदगी में बहुत आगे बढ़ गई और उसने मुखालिफ मसीह के साथ अपना बंधन बांध लिया, उसके साथ एक तन हो गई, तो बाइबल मुकद्दस इस बात को डिक्लेयर करती है, क्लियर करती है कि अब उसके पास नजात नहीं और अब उसके पास खुदा नहीं, क्योंकि उस शख्स के साथ निकाह बांधा, उस शख्स के साथ एक तन हुई है जो कि मसीह के मुजस्सम होने का इनकार करता है। और बाइबल मुकद्दस में फिलिप्पियों उसके दूसरे बाब की ग्यारहवीं आयत में कहा गया है कि खुदा और खुदा बाप के जलाल के लिए हर एक जुबान इकरार करे कि यीशु मसीह खुदावंद है। सो जो शख्स इस बात का इकरार नहीं करता वो मुखालिफ मसीह है। अपने बच्चों को, अपने घर की बहुओं को, बेटियों को इस बात की तालीम दें, अपने घर के बेटों को भी इस बात की तालीम दें, क्योंकि बेटियां बेटे और बड़े होकर गलत कदम उठाते, गलत जगह इश्क लड़ाते और मसीह के नाम की हकारत करते हैं, बेइज्जती करते हैं। और बहुएं वो हैं जो आपकी नस्ल की, आपकी औलाद की तरबियत करती हैं, और जब वो इस तरबियत में ये बात अपने बच्चों को नहीं सिखाती तो इसके बाद हमारी औलाद जो है वो गलत रास्ते पर चलती है और हमारी नस्लें जो है वो गुमराही की तरफ चलती और मुखालिफ मसीह के साथ अपना ताल्लुक जोड़ लेती हैं। हम वर्क प्लेसेस पर गैर कौमों के साथ काम करते हैं तो ख़बरदार रहें, हमें अपनी कुलीग्स के साथ, आ, मर्द हो या औरत हो, इश्क मशूकी की, दोस्तियों की और आ, गलत किस्म के कामों की कोई इजाज़त नहीं दी गई बाइबल में, क्योंकि जो भी इनके साथ एक तन होता है वो मुखालिफ मसीह कहलाता है और मुखालिफ मसीह जो हैं वो खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं होंगे। खुदावंद आप सबको बहुत बरकत दे। आमीन।